So now South Indian Bank Limited अब देखिए पच्चीस रुपए उनसठ पैसे का प्राइस आ चुका है। हम देख रहे थे सत्ताईस रुपए एंड यहाँ पर उल्टा कुछ हो चुका है। एंड इस स्टॉक ने वाकई में बहुत निराश कर दिया है। इवन बैंकिंग सेक्टर जो है वो कुछ अलग ही कर रहा है। आप देखें तो सिर्फ एक बड़ा लीडर ही आज की डेट में तेजी में है, अदरवाइज जगह जगह प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। लेकिन South Indian Bank most under valued होने के बावजूद भी काफी दिक्कतों से घिरा हुआ लग रहा है एंड यहाँ पर वापस से ये डाउनवर्ड में चला गया। तो एक्सपेक्टेशन के अपोजिट ही यहाँ पर सब कुछ होता हुआ दिख रहा है। ऐसे में हमें कोई भी रिटर्न बनता हुआ नहीं दिख रहा है। वापस से मूविंग एवरेज, वही पुरानी कहानी, वही स्टोरी घिसी पिटी यहाँ पर वापस आती हुई देखने को मिल रही है। मूविंग एवरेज अभी भी प्रॉब्लम कर रहे हैं। साउथ इंडियन बैंक में इतना दम नहीं है, स्ट्रांगनेस नहीं है कि वो मूविंग एवरेज को क्रॉस कर पाए। ऐसे में अगर नहीं कर पाता है तो इधर ही डला रहेगा। कंसोलिडेशन देखने को मिल रही है। स्टॉक को अगर ऑल टाइम हाई जाना है तो कितना तेजी करनी पड़ेगी? 44% की तेजी होना जरूरी है, तब जाकर यहां पर जो है आपके सामने ऑल टाइम हाई की तरफ हम देखने को मिलेंगे। 44% की तेजी, 44% की तेजी जब होगी तब जाकर हमें होगा। तो ये काफी बड़ी स्टोरी है, भले ही अंडर वैल्यूड स्टॉक हो या वगैरह वगैरह, बट ये हकीकत है हमारे सामने कि ग्यारह रुपए चालीस पैसे यहां से चलना आसान नहीं है, ये बिल्कुल भी आसान नहीं है। एंड कहीं ना कहीं एक operator game भी लग रहा है, कहीं ना कहीं मुझे एक अंदाजा लग रहा है कि ये operator game ही है, क्योंकि आप देखें एक लंबे वक्त से ये मूविंग एवरेज ही क्रॉस नहीं कर पा रहे। कौन है, क्या है, अचानक से सेलिंग आ जाती है, इतना क्या सेलिंग की बात है, ऐसा यहाँ पर चलता भी नहीं है स्टॉक, लेकिन सेलिंग आ जाती है। तो वो कहीं ना कहीं एक लग रहा है कि कुछ ना कुछ तो मैनेज किया जा रहा है इस स्टॉक को, लेकिन वो सीधी सी बात है उसको प्रूव करने का कोई तरीका नहीं है। लेकिन जिस तरीके से मूवमेंट देखने को मिल रही है वो कहीं ना कहीं लग रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है, इसको मैनेज किया जा रहा है एंड इसको चलने नहीं दिया जा रहा है। एंड अगर आप देखें तो डिलीवरी बेसिस पर आपके सामने एक्चुअली हो क्या गया है, साउथ इंडियन बैंक की बात सोशल मीडिया पर बहुत करी जा रही है। ऐसे मुझे लग रहा है कि कुछ एक्टिव है, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि कुछ ना कुछ तो यहाँ पर जो है ना एक थोड़ा सा गेम चल रहा है इस स्टॉक के साथ। चाहे आप इंस्टाग्राम पर देख लीजिए, आपके सामने बहुत सारे कमेंट साउथ इंडियन बैंक के बारे में देखने को मिल जाते हैं, ट्विटर पर देखने को मिल जाते हैं कि अंडर वैल्यूड स्टॉक है, आपका क्या कहना है। मैं देखा कई जगह पर, तब मुझे एक थोड़ा सा यकीन हुआ कि यार इतना ज्यादा पॉपुलर हो गया एंड चल नहीं रहा है, बाइंग आ जाती है इतनी देर में तो कोई पॉपुलर इतना हो जाता है, बट उल्टा ही हो रहा है। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो एक अंदेशा है, कहीं ना कहीं शॉर्टर बैठा है एंड बड़ा शॉर्टर है एंड वो निकलने नहीं दे रहा है इस स्टॉक को मूविंग एवरेज के बियॉन्ड। ठीक है, डिलीवरी क्वांटिटी आप देखिए, डिलीवरी क्वांटिटी भी निराशाजनक नहीं है, इक्यावन परसेंट, तिरपन percent, forty nine, forty three, forty one, इस तरह की डिलीवरी क्वांटिटी है। ये डिलीवरी क्वांटिटी कोई छोटी मोटी तो नहीं है, सिंपल सी बात है। आपका यहाँ पर मार्केट कैप इतना बड़ा नहीं है कि बहुत बड़ी आपको जो है बाइंग चाहिए। सात, सात हजार करोड़ का मार्केट कैप है, कोई बहुत बड़ी बाइंग नहीं चाहिए।
एक परसेंट आपका सत्तर करोड़ होता है। एंड ऐसे में अगर आप देखें आधे परसेंट का भी डिलीवरी क्वांटिटी जाती है तब भी वो काफी बड़ी चीज कहलाती है। सत्तर अस्सी करोड़ की डिलीवरी क्वांटिटी बहुत होती है यहाँ पर। माफ कीजिएगा, मैं क्वांटिटी नहीं बल्कि वैल्यू की बात करूं, मतलब टोटल टर्नओवर जो है वो सत्तर करोड़ रुपए का अगर है डिलीवरी क्वांटिटी का तो वो बेहतरीन ही है भैया, वो एक अच्छी बात है। बट वो सिंपल सी बात है, यहाँ पर जो है ना अलग ही चीजें देखने को मिल रही हैं। निफ्टी देखें तो आज मैनेज कैसे भी कर कर किया गया है, ये तो क्लियर बात है, ये आपके सामने फ्यूचर है, निफ्टी का फ्यूचर है। एंड आप बैंक निफ्टी देखिए 28 अगस्त का है आपके सामने, आ, ये आपको आधा परसेंट की तेजी के साथ क्लोजिंग होते हुए दिखा है, राइट। ये मैं आपको बता दूं, आप बैंकिंग शेयर्स की लिस्ट उठा के देखिए जो बैंक निफ्टी में आते हैं, ये हाल है आपके सामने, ये हाल है। तो ये क्या हाल है, सिर्फ और सिर्फ एचडीएफसी बैंक की यहाँ पर जो है ना आपके सामने तेजी देखने को मिल रही है, एक परसेंट की तेजी आईसीआईसीआई बैंक की आपको देखने को मिल रही है। बाकी सब अगर आप बैंकिंग स्टॉक देखेंगे सब टूटे पड़े हैं, सब टूटे पड़े हैं। एक्सिस बैंक ऑफ चार रुपए यहाँ पर पॉजिटिव था। तो ये सारी चीजें चल रही है बैंकिंग के अंदर, ये तो मैनेज कर रहे हैं मार्केट को, मैनेज किया जा रहा है stockmarket को, ऐसे यहाँ पर काम नहीं चलता है। ये तो मार्केट को बिल्कुल सट्टा बना के रख दिया है एंड वो साफ-साफ देखने को मिल रहा है। सिर्फ और सिर्फ gap up and gap up के बाद सारी चीजें बदल जाती है। अब गैप अप हो जाता है, मार्केट ऊपर चलता है तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो है स्टॉक चल रहे होंगे, लेकिन स्टॉक चलते ही नहीं है। तो ये बिल्कुल मैनेज कर रहे हैं इंडेक्स लेवल पर एंड ये बिल्कुल गलत बात है। अब इसे कोई रोकने वाला तो है नहीं, सीधी सी बात है, कोई है कोई, कोई, किस, किसी की भी रोक टोक नहीं है। तो ये आप खुश जो हो रहे हैं ना लोग, वो एक्चुअल वो खुश होने की बात ही नहीं है। एंड ये बिल्कुल गलत बात है, चाहे आप टीवी चैनल्स को देखिए या कुछ भी देखिए, higher higher and higher side की बात करते हैं, बट स्टॉक उसमें परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, सिर्फ इंडेक्स लेवल पे ही परफॉर्म कर रहे हैं बस, और कुछ नहीं है। तो ये सारी चीजें हैं, लेट्स सी देखते हैं मार्केट है क्या कर सकते हैं। मार्केट मार्केट होता है, सुप्रीम है मार्केट। पी रेशियो 5.84 पर क्लोजिंग बेसिस पर देखने को मिला। क्या है, रत्ती की क्वालिटी है यार एकदम, मतलब कुछ हो नहीं रहा है south indian bank के अंदर। निवेशक भले ही इंटरेस्ट दिखा रहा हो, लेकिन south indianbank बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा निवेशकों के लिए। तो क्या ही कर सकते हैं अब यहाँ पर जो है ना, आप कह भी नहीं सकते कि उठ जा भाई और चल जा। कंसोलिडेशन चल रहा है तो चल ही रहा है, अब उसमें हम लोग क्या करेंगे, क्या डिसीजन लेंगे, ये हमारे ऊपर है, आपके ऊपर है। बट इससे ज्यादा और क्या ही करेगा इंसान, यहाँ पर वेट के अलावा कुछ नहीं कर सकता है, होल्ड करेगा स्टॉक को। लेकिन एक टाइम जो है ना वो काफी ज्यादा लग रहा है south indianbank में, ये एक बहुत ही खराब बात लगी है। 16.71 का पी इंडस्ट्री पी है, बहुत कंफर्ट देखने को मिलता है। ये, ये जो आपके सामने असेट्स हैं, 1 लाख करोड़ के ऊपर के असेट्स हैं, मामूली असेट्स नहीं है, बहुत ही वैल्यूएबल स्टॉक हमें देखने को मिलता है, लेकिन अभी जो है वो बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं कर रहा है। पैरामीटर्स पर जो है ना खरा उतरता है, लेकिन एक्चुअल बेसिस पर अगर आप देखें तो स्टॉक रिटर्न नहीं दे रहा है। तो ये बड़ा मायूसी वाली बात है, लेकिन पता नहीं ये कैसे हटेंगे, ये क्लाउड्स कैसे हटेंगे, ये कहना बड़ा मुश्किल है। बट फंडामेंटल बेसिस पर या कहें वैल्यू के बेसिस पर स्टॉक बहुत अच्छा कहीं ना कहीं देखने को मिलता है, कोई खराबी देखने को नहीं मिलती है, लेकिन स्टॉक परफॉर्म नहीं कर रहा, ये एक रियलिटी है। एंड सीधी सी बात है, एक निवेशक है तो उसको लिए, उसके लिए तो यहाँ पर जो है स्टॉक का परफॉर्मेंस ही सबसे एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। सो let's ही देखते हैं, हम तो वैसे भी ओवर अंडर वैल्यूड हैं, ओवर वैल्यूड तो है नहीं, तो डरने की कोई बात ही नहीं है बहुत ज्यादा। एंड इसको देखते देखते मैं पागल हो चुका हूँ। एंड लास्ट ये आपके सामने मूविंग एवरेज वहीं के आसपास से यहाँ पर सेलिंग आ गई। अब बताओ ये हाल है आज की डेट में। सबसे जो खराब चीज हुई है कल की और आज की डेट में, ये अपना 50 डे में के नीचे क्लोजिंग है, 50 डे मूविंग एवरेज के नीचे क्लोजिंग हुई है। अब बताओ क्या कर सकते हैं। ये चल रहा है south indian bank के अंदर, कुछ ना कुछ तो मैनेज किया जा रहा है। इस तरीके से तो यार परफॉर्म नहीं करता वाकई में, मतलब मैनेज तो हो रहा है, ये तो दिख रहा है। अब पच्चीस रुपए पिछली बार टूटा था, एक ही बार में झटके में रिकवरी आ गई थी। इंपॉर्टेंट है, हम हैं उस लेवल के पास, लेकिन कितना गिरा दोगे बॉस, कितना गिरा दोगे? गिरने के लिए तो कुछ है ही नहीं, बस ये एक परफॉर्म नहीं कर रहा है। अब ऐसे में आप अपना डिसीजन बनाइए, अगर आप पक चुके हैं कि परफॉर्म नहीं कर रहा है एंड आपको बहुत ही धुआंधार स्टॉक चाहिए, तो फिर आप पीएसयूज के अंदर देखिए, कहीं ना कहीं धुआंधार जो चीजें हैं वो पीएसयू के अंदर ही देखने को मिलती हैं। अदरवाइज south indian bank में जो टाइम लिया जा रहा है, ये पेशेंस टेस्ट कर रहा है स्टॉक बहुत ज्यादा। अब इसके अंदर आप एक अनुमान लगा सकते हैं, सिर्फ एक अनुमान लगा सकते हैं, बस उसके ऊपर कोई क्लैरिटी है नहीं। हो सकता है operator game हो, हो सकता है बस आपका पेशेंस ही टेस्ट कर रहा हो, तो कुछ भी हो सकता है। बट मैं ये कहूँगा कि अगर आपने लंबा नजरिए देखा है ना, तो क्या आपके फंडामेंटल बेसिस पर आपके जो पैरामीटर्स हैं उस पर ये स्टॉक उतर रहा है नहीं। अगर उतर रहा है तो देन होल्ड, और अगर नहीं उतर रहा है, सिर्फ आपने एक पॉजिटिव मूवमेंट के लिए लिया है या फिर आपने ये सोच के लिया है कि पच्चीस रुपए का स्टॉक है डाल लेते हैं, एक पेनी स्टॉक ही जैसा देखने को मिल रहा है, तो फिर आप एक गलत चीज कर रहे हैं। अगर आपके फंडामेंटल बेसिस पर, आपके पैरामीटर पर उतर रहा है स्टॉक, तो आप होल्ड करिए, क्योंकि ऐसे में आपको होल्ड करने की ताकत रहेगी। आपको पता है कि हाँ भैया south indian bank कोई दिक्कत नहीं है, मैं आराम से होल्ड कर सकता हूँ, नीचे मिलेगा देख लेते हैं, एसआईपी की तरह हम देख लेंगे इस स्टॉक को, तो वो एक अलग ही पॉजिटिविटी होगी। बट अगर आप सिर्फ और सिर्फ प्राइस वाइज देखेंगे, एक पेनी स्टॉक की नजर से देखेंगे, तो फिर आप मात खा जाएंगे, क्योंकि आपको चाहिए एक धुआंधार स्टॉक और वो सिर्फ पीएसयू में ही आपको देखने को मिल सकता है, यहाँ आपको देखने को नहीं मिलेगा। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आएगी। टाइम लग रहा है, टाइम लगेगा एंड पेशेंस टेस्ट हो रहा है इस स्टॉक के अंदर, और कुछ भी नहीं है फिलहाल। तो नो रिटर्न जोन है, जब तक ये मूविंग एवरेज नहीं निकलेंगे तब तक तो भैया कुछ होना नहीं है। और support and moving average, support और रेजिस्टेंस के बीच में बिल्कुल घेराव में है। एंड देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। अभी हाल फिलहाल में तो नो ट्रेड जोन ही कह सकते हैं south indian bank के अंदर, कुछ भी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा। सो उम्मीद है काफी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एंड एडवाइस से जरूर सलाह लीजिएगा, खुद की स्टडी करिएगा, उससे बेहतर कुछ भी नहीं है, खुद की स्टडी मस्ट है। तो आप दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।